नमस्कार दोस्तों, अल्फा फाउंटेंस में आपका स्वागत है, अल्फा फाउंटेंस दिल्ली में है, अल्फा फाउंटेंस में अथ्था सिंग से सो दिया, आज मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि रेंज कहां से स्टार्ट होती है, फाउंटेंस में रेंज कहां से स्टा AAAAAAAAN होती है तो यह भाईयों को भी आईडिया नहीं है मैं आपको दिखा दूंढ़ा यह हमारे पास सबसे छोटा नोजन होता है यह सब से छोटा नोजन है इसको 28 गैथे हैं एक सूथ होती है और हमारे fountains में काम करने वाले जो भाई हैं वो आपको पूरा data देंगे नहीं जो अगर आप data देंगे तो आप काम सीख जाएंगे और काम सीख जाएंगे तो fountain वालों से पूछोगे क्या हैं तो यह सबसे चोटा नोजल है इसे 1.8 कहते हैं उसके बाद में है यह one four यह one four नोजल है यह जो ऐ three stage नोजल में भी काम आता है यह सारे इसमें लगे हुए है इसमें फरक इतना है कि यह जो नोजल है इसमें यहां पे gap है इसमें बनेट का full third नोजल होता है फुल थेड़, यह आप देखिए, इसमें फुल थेड़ है, यह थ्री स्टेज में लगता है, फुल थेड़ नोजल है यह, तो यह आप लगाएंगे, तो आपको पिले नहीं करेगा, यह जो दूजरा नोजल है, इसमें गैप है, इसमें जो है, गैप है, तो यह थ्री 3-8 3-8 नोजल है ये इसे तीन सूत भी कहते हैं इसका 5 mm का होल है ये 5 mm का होल आप देख रहे हैं ये 3-8 या 3 सूत बोलते हैं उसके बाद आ जाता है हमारा आदा इंची 0.5 mm इसमें जो आठ एमें का होल है कि इसमें 6 mm का होल भी होता है ये आदा इंची नोजल एड़ेस्टेवल एड़ेस्ट कर रहे हैं आप देख सकते हैं कि उसके बाद में आता है पौना इंची ये जो नोजल है यह मल्टी है दो तरीके से अंदर से जो पौना इंची है और बार एक इंची है यह एक इंची है बार यह हमारी रेंज स्टार्ट जहां से होती है बनेट से मैंने बताया और एक इंची तक यह हमारे गार्डन फांटनों में दिवार पर पानी गिराने में और रिंग फांटेन में या गिलास पर पानी गिराने के काम में आता है यह जो है यह नॉजल को एड़ेस्ट करने के लिए होता है इसे हम लोग चिक्की वाउलबाल भी कहते हैं यह समें पीस तरीके से लगेगा इसमें पूरा इसमें हो जाएगा यह इसमें बैठ जाएगा इसको दिखा दूँ आपको यह आप देखें इसमें यह लगेगा तो जो पानी है पानी को आप इससे मैंटेन कर पाएंगे यह देखें यह पानी अगर आपका ज्यादा दे रहा है यह कम दे रहा है तो इसको आप मैंटेन कर पाएंगे यह अमारे पास एवलेवल है यह अभी आप देख सकते हैं उच्षिक की वालवाल यह आपको अमारे पास एलेवल मिलेगा नोजल भी मिलेगा और इनकी जो भी होगी यह 3-8 का है तो यह 3-8 के नोजल के साथ में पाइट में है या रिंग में इसको वेल्डिंग कराके इस तरीके से हम लोग लगा सकते हैं यह सॉकिट भी है और यह सॉकिट इसी काम आती है और इसमें अगर हमें बन फोर में लगाना है तो यह बन फोर के सौकिट के साथ में यह इस तरीके से लग जाएगे यह सैट इस तरीके से हो जाएगा यह आपका इसमें लग जाएगा और यह आपका पूरा सैट तयार हो गया यह सैट हो गया आपका तयार इसको हम पानी को हाइड मेंटेन कर सकते हैं यह हमारा रिवॉल्विंग नोजल है थ्री स्टेज है थ्री स्टेज की बॉड़ी है बाकी हमारे पास सारे नोजल्स है एविलिवल्टी है यह बाल जाइंट हमारे पास देख सकते हैं पुरा यह मैं दिखा दूए हमारे पास बाल जाइंट ही है सारे इसमें यह बाल जाइंट है यह हमारे पास ball joint का stock है यह हमारा three eight का जो nozzle है उसका stock है three stage का जो nozzle में लगता है और यह हमारा one eight जो सबसे छोटा जो nozzle है उसका stock है यह हमारा आदा इंची आदा इंची का stock है यह हमारा आदा इंची का stock है यह हो गया हमारा one four यह one four जो फोल थेड़ में है वो nozzle available है इसमें और यह अम्रेला जो चल रहा है यह हमारे पास रेडी स्टॉक है तो जिस भाई को भी अल्फा फाउंटेंस दिल्ली में संप्रक करना है नम्मर है 9891283477 दूसरा नम्मर है कई वार यह नम्मर दिन में बंद रहता है एक वज़े से तीन वज़े तक तो दूसरा नम्मर है 9810770107 इस पे अतुल से सोधिया मिलेंगे उनसे भी संप्रक कर सकते हैं वह सारा कि समालते हैं और हमारे पास यह आपको नोजल मिल जाएंगे रेंडांस नोजल भी हमारे पास है और हमारे पास इस टील में किसी भाई को अगर हमारे पास इस्टील में सौकेट ही चाहिए यह इस्टील में आधा इंची हो है यह बन फोर है यह 3e8 है आपको दिखा रहा था यह 38 है 38 की सौकिट है वह और 38 की सौकिट को उसमें लगा सकते हैं जैसे ये नोजल है नोजल को इसमें लगाएंगे यह हमारा 3-8 का सेट तयार हो गया हमारा SS में यह SS में सेट तयार हो चुका है इसको हम मूव भी कर सकते हैं और इसको हम पानी को ज़्यादा कम भी कर सकते हैं इस तरीखे से आज मेरा एक्चुली केमरा मेन है नहीं तो आज मैं अकेला ही वीडियो बना रहा हूं और काफी लंबी वीडियो हो चुकी है चैनल को सस्क्राइब करेंगे तब ही आपको अगली वीडियो मिल पाएगी आप चैनल को सस्क बटर बल्यर यहाँ देख सकते हैं यह बाटर प्लेड की हमारे पास ready है रेटिजे में ऑडर प्लेड वी करें जिता आ कि यहाई को वी सेमें इंब पूली है और जिनको मैट्रील कीनी घुकरके और सेम्देंगे में अपना और उडर करें कि या या अगले डे में नजदीग में है तो आपको एविलेबल्टी हो जाएगी पहुंच जाएगा और मैं सभी भाईयों को यही कहूंगा अल्फा फाउंटेंस को सस्क्राइब करें यह दिल्ली में है चतारपोर महरोली रोड आप यहां पर संप्रक कर सकते हैं हमारी कोई ब्रांच भी नहीं है बहुत लोग चिटिंग करते हैं फ्रोड करते हैं तो हमारी ब्रांच नहीं है बाकि मैंने दो नमबर दिये हुए हैं यह पर संप्रक कर सकते हैं धन्यवाद